Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं पूनम आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने इस नए वीडियो में। आज मैं बिल्कुल ही यूनिक तरीके से आपके लिए हेल्दी और टेस्टी नाश्ता लेके आई हूँ, जो कि ये गेहूं के आटे से बनने वाला है। इसे बनाना जितना इजी है उतना ही ज़्यादा मज़ेदार होगा, क्योंकि आज अक्सर आप लोग मैदे की चीज़ खाते हो तो वो आप लोगों के शरीर को भी नुकसान देता है। तो ये गेहूं के आटे से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यम्मी नाश्ता बनने वाला है। अगर आप लोग मेरे वीडियो पे नए हैं तो चैनल को like, comment and subscribe, bell icon दबाना ना भूले। तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने आधा किलो आलू लिया है और मैंने आलू बॉइल्ड कर लिए धो के। तो इसे छील लेते हैं आलू को हम अच्छे से। पहले बढ़िया से आलू छील लेने हैं ताकि इसमें जो हरा आलू होता है और कच्चा जो उसे निकाल देंगे। अच्छे से छील के इसे एक साइड में रख लेते हैं। और इसके स्टफिंग के लिए हमने क्या-क्या लिया है वो दिखा देती हूँ। मैंने लिए है आलू, हरी मिर्च, नींबू, प्याज और कड़ी पत्ता। ये देखिए कड़ी पत्ता ऐसा दिखता है, जिन लोगों को नहीं पता उनके लिए ये सरसों का दाने हैं जो राई कहते हैं बहुत से लोग, ये राई के दाने हैं। तो हम अब अपनी गैस ऑन करते हैं, उसमें डालेंगे सरसों का ऑयल। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी यूज कर सकते हैं, वो ऑप्शनल है, या घी भी आपको जो पसंद है। मैंने यहाँ पर सरसों का ऑयल लिया है और इसमें डालूंगी मैं राई। सबसे पहले राई डालने के बाद दो मिनट बाद राई जब अच्छे से पक जाए तो इसमें कड़ी पत्ता डालेंगे। कड़ी पत्ता डालने के बाद आपको ख्याल रखना है थोड़ा साइड हट जाना है, नहीं तो कड़ी पत्ते के छींटे आपके ऊपर भी आ सकते हैं, जिससे आपके हाथ पैर में निशान जलने के हो सकते हैं, क्योंकि तेल की छींटे जाते हैं तो इंसान अक्सर जल ही जाता है। और उसमें डालेंगे प्याज। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बिल्कुल भी ध्यान से सुन लीजिए। प्याज को जो है हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। इसमें डालेंगे नमक ताकि ये हल्का सॉल्ट हो जाए, मतलब हल्का हल्का ये नम हो जाए। इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर, बहुत से लोग टर्मरिक पाउडर भी कहते हैं। इस तरीके से इसको डाल के हल्दी पाउडर को और हम मिक्स करते हुए कलरफुल बनाएंगे। ये देखिए कितना सुंदर कलर आने वाला है। और इसमें डालेंगे गरम मसाला और लाल मिर्च पाउडर। आप जो है तीखा अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि मैंने इतनी मिर्च डाली है तो आप भी इतनी ही मिर्च डालें। और इसमें डालेंगे अब नींबू का रस एक, और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। कलर की बात करें तो कलर बहुत ही प्यारा आ चुका है और प्याज भी हमने गोल्डन ब्राउन नहीं करी है। और आगे देखिए आलू अब हम फोड़ के एक एक हाथ की सहायता से इस तरीके से बिल्कुल ही अच्छे से डाल देना है फोड़ के। आलू जो है यहाँ पर <clears throat> आलू डालने के बाद अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे करछी की सहायता से, ताकि सारा मसाला जो है वो मिक्स हो जाए। मेसर का यूज़ नहीं करना, हमें आलू की चटनी नहीं बनानी है, क्योंकि ये हमें उसमें आलू का डो डालना है आटे की लोई में, तो इसलिए इसकी चटनी नहीं बनानी, हमें नॉर्मली इस तरीके से लेना है। और उसके बाद ये देखिए आलू का जो पेस्ट है वो हमारा रेडी हो चुका है बिल्कुल बढ़िया से। तो अब हम इसमें फाइनली लास्ट में हरा धनिया धोकर इस तरीके से काट दे, देते हैं। आप चाहे तो साइड में हरा धनिया धो के रख लीजिए, डायरेक्ट डाल दीजिए। वो मैं जल्दबाजी में इस तरीके से काट के डाल रही हूँ। ये डाल दिया हमने हरा धनिया। अब इसे भी अच्छे से मिक्स करते हुए हम लोग ऊपर से नीचे तक हिला देते हैं और थोड़ी देर इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। अब जब तक ये रेस्ट पे रख के देते हैं, अब हम अपना आटा लगाएँगे। ये लिया है मैंने गेहूं का आटा, दो कटोरी लिए। आप अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग दो, तीन, एक कटोरी जितना लगता है उतना लीजिए और अजवाइन डाल दीजिए क्रश करके, और इसमें दो चम्मच बड़े बेसन के डाल दीजिए। इससे क्या होगा, जो आपका आटा और जो हम बनाएँगे वो बड़ा खस्ता और क्रिस्पी होगा, तो अक्सर आप मैदा खाना भूल ही जाओगे। तो इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार और उसके बाद थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल और फिर आटे का डो लगाएँगे बढ़िया से। हम आटा जैसे हम नॉर्मली घर में गूँथते हैं उसी तरीके का गूँथना है हमें, कोई अलग आटा नहीं गूँथना है इसमें कि आपको ढीला कर, पतला करना है, गाढ़ा करना है या लिक्विड में, ऐसा कुछ भी नहीं है। नॉर्मली आटा गूँथना है हमें। तो अब चलो इसे पानी की सहायता से हम गूँथ लेते हैं आटे को अच्छे से। बढ़िया से आटा लग चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल हाथ में लेके इसे ढक के रख देंगे दो से तीन मिनट के लिए, इस तरीके से कुछ। अब इसके बाद इसकी एक रोटी की तरह लोई बेल के आपके घर में जिस पे भी रोटी बेलते हैं वो ले लेना है, या स्लेब पे बहुत से लोग बेलते हैं तो स्लेब को क्लीन कर लेना है।
इस तरीके के चकला ले लेना।
उसके बाद इतना बड़ा आटे का डो लेना है, लोई जिसे कहते हैं, और अच्छे से पैथन लगाना है आटे का। और इस तरीके से बड़ी सी रोटी एक बेलनी है हमें, काफ़ी बड़ी आकार में। और उसको बेलने के बाद इस पे आटे का और मैंने रिफाइंड ऑयल से इस तरीके का डो मतलब लिक्विड में लिया है और इसको अच्छे से चारों तरफ फैलाते हुए बिल्कुल बढ़िया से चारों तरफ फैला देना है, कोई भी कोना छूटना नहीं चाहिए। और ये मैंने आटे और रिफाइंड से डो बनाया है, ये इस तरीके का बना लेना है। और उसके बाद एक चाकू की सहायता से नाइफ लेंगे और इसे हम पिज्ज़ा कट होता है जो पिज्ज़ा के आकार में उस तरीके का चारों तरफ से इस तरीके का इस तरीके से कुछ कट लगाएँगे बढ़िया से बिल्कुल ही।
ये देखिए लग चुका है। तो ये अभी हमारा बन के रेडी नहीं है, अभी इसमें थोड़ा सा एक और प्रोसीजर बाकी है। तो इस तरीके का हम कुछ कट लगा लेते हैं। उसके बाद इन सभी को हम अलग अलग निकाल के दिखा देते हैं। इस तरीके का ले लेते हैं हाथ में। सारे पीसेस को इकट्ठे कर लेना है और उसके बाद लास्ट में हमें एक के ऊपर एक रख के इसका आटे का डो मतलब फिर से एक बार राउंड शेप में लगाना है और इस तरीके का फिर कट लगा के, अगर आपको लगता है साइड से छोटा लग रहा है, आपके आलू की जो पेड़ी है उसमें नहीं आ सकती तो इस तरीके के कट लगा के इसे हमें बेल लेना है साइड से बढ़िया से और उसके बाद ये इस तरीके का होना चाहिए। तो इसमें ले, लेते हैं एक आलू के लोई जो पेड़ा और साइड में पानी लगा देना है हमें ताकि ये अच्छे से चिपक जाए इस तरीके से कुछ। ये देखिए ये चिपक जाएगा। बिल्कुल बढ़िया से यूनिक तरीके से बनने वाला है ये। ये देखिए चिपक गया ये। इसको अंदर की तरफ़ खिसका के हम ये देखिए इस तरीके से ले लेंगे। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया से बना है और इस तरीके से पानी की सहायता से हम जोड़ देते हैं। एक और भर के दिखा देती हूँ मैं इसी तरीके से। ये देखिए एक और ले लिया है मैंने। जो ये साइड में किनारी है इसे हमें थोड़ा फैला लेना है, नहीं तो ये अच्छे से बन नहीं पाएगा। और इसको भी सेम तरीके से, सेम प्रोसीजर से इस तरीके से इसको इस तरीके से फोल्ड करके हम बना लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया से बन चुका है और इसको बचे हुए आटे को ऊपर की तरफ़ कर देंगे। ये समोसे ट्रायंगल में भी आ गया और ये बन चुका है। इसी तरीके से मैंने सारे बना लिए हैं। अब बन चुका है। अब रिफाइंड ऑयल रख देते हैं हम गर्म होने के लिए। और चाहे तो आप सरसों का ऑयल भी ले सकते हैं या घी भी। तो ये मैंने रिफाइंड ऑयल ले लिया है जो कि गोल गर्म हो चुका है। पहले ही रख दिया था। स्लो आंच पे सेकना है हमें आराम से, कोई हड़बड़ी नहीं। ये देखिए आराम से सारे के सारे समोसे मैंने डाल दिए हैं। नाश्ता जो भी बना रही हूँ मैं, कितना बढ़िया कलर आएगा इसका आप सोच भी नहीं सकते। बिल्कुल मैदा मैदा खाना भूल जाओगे आप अगर इस ट्रिक से बनाओगे तो। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया से बना चुके हैं हम। अब इसे इस तरीके से पलट लेते हैं। गोल्डन ब्राउन एक साइड से हो चुका है, दूसरी साइड से भी। तो इस तरीके से पलट लेंगे कुछ और ये हमारे जो है गर्मा गर्म नाश्ता बनकर रेडी है। अब हम एक प्लेट में निकाल के आपको दिखा देते हैं सर्व करके। ऑयल जो है वो कढ़ाई में ही छान देना है हमें इस तरीके से और उसके बाद निकाल लेते हैं। टमाटो केचप ले लीजिए या ग्रीन चटनी, वो आपकी इच्छा है। ये देखिए कितना बढ़िया बना है, खस्ता और बिल्कुल कचौड़ी समोसे भी खाना भूल जाओगे इस तरीके के गेहूँ के आटे से अगर नाश्ता बनाओगे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लास्ट में लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और बेल आइकन दबाना भी ना भूलें, जिससे आपको मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। Thank you for watch my video.